हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक न्यू टॉपिक यानी FINNIFTY के ऊपर बात करने जा रहे हैं और आप में से बहुत सारे लोगों की क्वेरीज भी आए थे कि सर FINNIFTY के ऊपर भी वीडियो बनाइए, और हम कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे जब हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का एनालिसिस करते हैं तो उस टाइम पे हम FINNIFTY का भी एनालिसिस करें, लेकिन उसमें थोड़ा सा अभी टाइम लगेगा। हम बहुत जल्द FINNIFTY का एनालिसिस भी अपने डेली वीडियो में ऐड करेंगे, लेकिन तब तक आप यहाँ पे देख सकते हैं कि FINNIFTY का आप DAILY ANALYSIS कैसे खुद से कर सकते हैं। जब हम इसका DAILY ANALYSIS करेंगे तो क्या-क्या चीज हमें ध्यान रखने की जरूरत है और एक्चुअली में FINNIFTY होता क्या है, ये है क्या, ये निफ्टी और बैंक निफ्टी से कैसे अलग है, इस कॉन्सेप्ट को भी समझेंगे। और उसके बाद हम FINNIFTY में कैसे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं, एक पॉइंट पे हमें कितना प्रॉफिट मिलेगा, वो सारा कुछ आपको डिटेल इंफॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने जा रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका FINNIFTY के 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, जिसके बेसिस पे आप आसानी से इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। यानी टाइम फ्रेम हम वही लेंगे जो निफ्टी और बैंक निफ्टी में ले रहे थे, लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये आपका निफ्टी और बैंक निफ्टी से बहुत ज्यादा अलग है। जैसे आपका निफ्टी और बैंक निफ्टी ट्रेडेबल इंडेक्स है, वैसे ही आपका FINNIFTY भी आपका ट्रेडेबल इंडेक्स है, जहां पे आप अपना ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे सबसे पहले कि आपका निफ्टी और बैंक निफ्टी से कैसे अलग है। उसके लिए हमें FINNIFTY के कंपोनेंट को देखना पड़ेगा, यानी FINNIFTY के अंदर कौन-कौन से स्टॉक्स आते हैं वो हमें देखने की जरूरत है। जैसे निफ्टी 50 के अंदर इंडिया के टॉप 50 कंपनीज आते हैं अलग-अलग सेक्टर के, जबकि बैंक निफ्टी की बात करें तो यहाँ पे इंडिया के टॉप 12 बैंकिंग सेक्टर्स के कंपनी आपको देखने को मिलेंगे। और FINNIFTY में आपको फाइनेंस फील्ड के जितने भी टॉप 20 कंपनीज होते हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसके कंपोनेंट को देख लेते हैं। तो यहाँ पे अब हम FINNIFTY के कंपोनेंट को देखते हैं। देख सकते हैं फाइनेंस फील्ड की जितने भी दिग्गज कंपनी है, चाहे एसबीआई कार्ड हो, एचडीएफसी बैंक हो, बजाज फिनसर्व हो, बजाज फाइनेंस हो, इवन आपका power finance corporation, rural electrification corporation, ये सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस। नीचे अगर हम बात करें तो Cholamandal investment, Axis bank, Muthoot finance, SBI life, ICICI Lombard, HDFC AMC, Bajaj finance, ये सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। यानी यहाँ पे अगर हम बात करें, इसको यहाँ पे हम क्लोज करना चाहेंगे तो जो FINNIFTY है उसका कंपोनेंट क्या-क्या है, तो जनरली जो इसका कंपोनेंट है आपका बैंकिंग सेक्टर के दिग्गज कंपनी है प्लस एनबीएफसी यानी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल सर्विस वाले कंपनी है, यही दो मिला के आपके क्या बन जाते हैं, FINNIFTY के टॉप 20 कंपनीज आते हैं इस इंडाइसिस में। तो आपको समझ में आ गया कि आपका निफ्टी और बैंक निफ्टी से कैसे अलग है, क्योंकि यहाँ पे कंपोनेंट आपका निफ्टी और बैंक निफ्टी से बिल्कुल ही अलग यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा। अब जब यहाँ पे हम फाइनेंशियल फेयर्स की कंपनी की बात करें तो जनरली यहाँ पे क्या हमें देखने को मिलता है, जनरली यहाँ पे हमें ज्यादा वॉलेटाइल देखने को मिलता है, यानी यहाँ पे आपको ज्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगा। और ये चीज हमारे लिए पॉजिटिव वे में भी काम करता है और निगेटिव वे में भी काम करता है। कैसे? यहाँ पे हमें ज्यादा ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलता है, यानी यहाँ पे हम ज्यादा ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन एट द सेम टाइम अगर आपका ट्रेड गलत हुआ तो यहाँ पे रिस्क भी बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा और आपके लॉसेस के चांसेस भी इंक्रीज हो जाएंगे। इसलिए यहाँ पे हमें क्या करना है, डीप रिसर्च करने की जरूरत है और उसी के जरिए यहाँ से हम प्रॉफिट बना सकते हैं। हमें काफी सेफली ट्रेड करने की जरूरत है और सतर्क होकर सावधानी के साथ ट्रेडिंग पोजीशन सेटअप तैयार करने की जरूरत है। तो आप समझ गए कि ये कैसे अलग है। और एक और चीज यहाँ पे बता देना चाहूंगा कि इसके अगर हम एक्सपायरी की बात कर ले तो एक्सपायरी भी आपका निफ्टी और बैंक निफ्टी से अलग है। जैसे निफ्टी और बैंक निफ्टी में हमें थर्सडे को एक्सपायरी देखने को मिलता है, जबकि यहाँ पे आपको ट्यूसडे को एक्सपायरी देखने को मिलता है। यहाँ पे अगर हम बात कर ले तो आज आपका 28 नवंबर है और आज है आपका डेट मंडे, और इसका जो मंथली एक्सपायरी है वह है आपका ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ नवंबर यानी ट्यूसडे को। तो इसका नवंबर मंथ वाला एक्सपायरी अभी खत्म नहीं हुआ और कल इसका एक्सपायरी है, इसलिए हमने आज ये वीडियो बनाया ताकि मंथली एक्सपायरी से पहले ये कॉन्सेप्ट आपको समझाया जा सके और उससे पहले जो भी मोमेंटम आता है उसके जरिए हम यहाँ पे पता कर सकें कि हम कैसे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। तो इसका एक्सपायरी भी अलग है। बाकी एक और चीज आपको ध्यान देने की जरूरत है, लॉट साइज। इसका लॉट साइज भी आपका निफ्टी और बैंक निफ्टी से अलग है। इसका लॉट साइज है 40 का। सब लोगों को पता ही होगा, फिर भी इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं, निफ्टी का जो लॉट साइज है वह आपका 50 का लॉट साइज है, जबकि अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी का जो लॉट साइज है वह आपका 25 का, जबकि FINNIFTY का जो लॉट साइज है ये आपका 40 का। तो इस तरीके से मल्टीपल वे में, चाहे एक्सपायरी हो, लॉट साइज हो, या फिर कंपोनेंट हो, या फिर वॉलेटिलिटी के बेसिस पे, सब बेसिस पे ये आपका निफ्टी और बैंक निफ्टी से काफी हद तक अलग है। लेकिन यहाँ पे जो हम चार्ट निफ्टी और बैंक निफ्टी में यूज कर रहे हैं, जो स्ट्रेटजी यहाँ पे निफ्टी और बैंक निफ्टी में यूज करें, सेम स्ट्रेटजी के जरिए यहाँ पे भी हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। कैसे, वो यहाँ पे अब हमें सीखने की जरूरत है। तो अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले ये प्राइस आपका गैप डाउन ओपन हुआ है 28 ऑफ नवंबर यानी आज, और उसके बाद प्राइस आपका ऊपर चला गया, यानी यहाँ पे हम जो अपना गैप डाउन वाला स्ट्रेटजी अप्लाई करते हैं वो यहाँ पे भी हम अप्लाई कर सकते हैं और इसके बेसिस पे ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे हम लगभग बाई पोजीशंस लेंगे और यहाँ पे जो हम बाई करेंगे वो लगभग आपका 920 के आसपास 19,160 के लेवल पे, 19,160 के लेवल पे बाय साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। लेकिन उससे पहले हम निफ्टी और बैंक निफ्टी में एक और चीज को देखते हैं। वो क्या देखते हैं, यहाँ पे हम ओआई बिल्डअप को देखते हैं कि ओआई बिल्डअप यानी ओपन इंटरेस्ट में कैसा हमें बिल्डअप देखने को मिल रहा है, उसके ऊपर फोकस करते हैं। तो वो इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ से मिलेगा, वो इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिलेगा। ये कैसे ले सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, पहला 15 मिनट में यहाँ पे भी हमें लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिल रहा है, मतलब यहाँ पे भी बायर्स का एंट्री हुआ है और वहां पे हमारा गैप डाउन स्ट्रेटजी काम कर ही रहा है। तो हम 920 के लेवल पे, नहीं नहीं 920 के टाइम पे हम बाय पोजीशंस इनिशिएट कर लेंगे। जो लेवल्स मैंने आपको बताया था उस लेवल्स पे हम यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमें ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप की तरफ से कंप्लीटली सपोर्ट मिलता हुआ दिख रहा है। और जब यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिलेगा तो यहाँ से हम मार्केट से बाहर निकल सकते हैं। और ये डेटा आपको मिलेगा कहाँ, ये सारा डेटा मिलेगा आपको धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में, ओआई बिल्डअप का डेटा। बाकी आपको बाहर नहीं मिल पाएगा। बाहर अगर आपको ये डेटा चाहिए इसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्जेस पे करने की जरूरत है। तो अगर आपका ट्रेडिंग और Demat account धन में नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप धन में फ्री में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं और फ्री में इस क्रूशियल डेटा को एक्सेस करते हुए अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर सकते हैं। तो अगर आपका धन में ट्रेडिंग और Demat account है तो आपको फ्यूचर के चार्ट में जाना और 15 मिनट बिल्डअप पे आना, फिर आपको ये ओआई बिल्डअप का डेटा मिल जाएगा जो कि लाइव मार्केट में अपडेट होता हुआ दिखता है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें जो ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करना था वो था 19,160 के लेवल के करीब, और हमें प्रॉफिट कब बुक करना है। यहाँ पे अगर हम प्रॉफिट बुकिंग की बात करें तो प्रीवियस डे का जो भी हाईएस्ट पॉइंट है ये हमारा टारगेट प्राइस के रूप में काम करेगा, जिसको ये आसानी से हिट कर दिया। और यहाँ पे अगर हम टारगेट की बात करें तो लगभग आपका 19,240 के आसपास, यानी यहाँ पे हमने एंट्री लिया था, ये लोएस्ट पॉइंट एसएल के रूप में काम करता और 19,240 यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस रहता। तो यहाँ पे हमें लगभग 80 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा और 80 पॉइंट के प्रॉफिट में हमें कितना एक्चुअली प्रॉफिट मिलेगा, इसका लॉट साइज हमने क्या देखा था 40 का, तो 80 इंटू फोर्टी कर दीजिए, तो लगभग आपको 3200 का यहाँ पे आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। अगर हम सिंगल लॉट बाई करते हैं तो जितने लॉट बाई करते हैं आप इसी रेशियो से क्या कर सकते हैं, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। तो ऐसे ही आपको ट्रेडिंग पोजीशंस लेना है, लेकिन इसके साथ साथ हमें ऑप्शन चेन को भी एनालाइज करना है। लेकिन उससे पहले हम जब निफ्टी और बैंक निफ्टी का एनालिसिस करते हैं, इसके डेली चार्ट और वीकली चार्ट से भी हम ओवरऑल आइडिया लेते हैं। तो यहाँ पे भी हम इसके डेली चार्ट पे आना चाहेंगे। अगर हम इसके डेली चार्ट पे देखें तो देख सकते हैं यहाँ पे क्या कुछ हमें फॉर्मेशन देखने को मिला। सबसे पहले यहाँ पे बहुत सारे कैंडल ने आपका सेम टाइप का लो का फॉर्मेशन किया और हाई की बात करें तो लगभग सेम टाइप का हाई का फॉर्मेशन किया, यानी यहाँ पे हमें काफी हद तक एक पैरेलल चैनल पैटर्न का फॉर्मेशन हमें देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे आपका लो बना, इससे ऊपर ये लो बना, फिर इससे ऊपर ये, यानी आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन कंटिन्यू है और ऊपर में आपका हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हमें कंटिन्यू देखने को मिल रहा है। तो जब भी आपको हायर हाई और हायर लो पैटर्न दिखे, समझ जाना है क्या है, जबरदस्त हमें मार्केट में अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। और इस बेसिस पे जब भी थोड़ा बहुत आपको डिप मिलता है, यानी यहाँ पे हम बाय ऑन डिप्स स्ट्रेटजी का जबरदस्त और काफी स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे। यहाँ पे हमें डिप मिला, यहाँ पे एंट्री करेंगे, यहाँ पे डिप मिला, यहाँ पे एंट्री करके हम प्रॉफिट बना सकते हैं। फिर यहाँ पे हमें आज मॉर्निंग में ही इस लेवल के आसपास डिप मिला था, यहाँ पे भी हम एंट्री करके जैसे बताया था वैसे प्रॉफिट बनाया जा सकता है। तो ऐसे आप ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और जब ये इसको ब्रेक करके ऊपर जाएगा तो हमें मेजर ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, या फिर इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा तो हमें ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा और प्राइस आपका यहाँ से 19,000 के लेवल करीब आता हुआ दिख सकता है, जो कि आपका सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। इनफैक्ट आपका इससे नीचे भी आता हुआ दिख सकता है। तो ऐसे ही लेवल्स के बेसिस को फॉलो करते हुए हमें ट्रेडिंग पोजीशंस लेना है। वहीं इसके वीकली चार्ट को भी हम देख सकते हैं। वीकली चार्ट की अगर हम बात करें, देख सकते हैं लास्ट वीक ही इसने क्या किया था, अपना ऑल टाइम हाई लेवल बनाया था ये। इसके अगर हम fresh all time high level की बात कर ले, ये बना आपका 19,340 के करीब। तो FINNIFTY का फ्रेश ऑल टाइम हाई जो है वो आपका 19,340 के करीब। अब अगर हमें एग्रेसिव जो बाई करना है, ये इसके ऊपर उससे ज्यादा नीचे नहीं है, तो 19,350 के ऊपर निकलते ही यहाँ पे हम और ज्यादा थोड़ा सा एग्रेसिव बाइंग कर सकते हैं और यहाँ पे हम प्रॉफिट के लिए जा सकते हैं, मेजर प्रॉफिट यानी 19,500 तक के लेवल के लिए। लेकिन अगर ये आपका 19,300 के नीचे गया तो हम और ज्यादा गिरावट देख सकते हैं, फिर इस लेवल करीब आता हुआ देख सकते हैं। तो प्रीवियस वीक का यहाँ पे आपका लोएस्ट पॉइंट और हाईएस्ट पॉइंट, ये दोनों काफी क्रूशियल लेवल है, इस पे आपको नजर बना के रखना पड़ेगा। वहीं अगर हम इसके ऑप्शन चेन को देखें, अब यहाँ पे एक और चीज प्रॉब्लम होती है कि इसमें ज्यादा लोग ट्रेड नहीं करते हैं, तो आपको बहुत कम जगह यहाँ पे ऑप्शन चेन देखने को मिलेगा और इसका ऑप्शन चेन धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में आपको आसानी से मिल जाएगा। तो अगर आप FINNIFTY में ट्रेड करना चाहते हैं या फिर इसके बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो धन का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म आपके लिए बेहतर ऑप्शन अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है, जहां पे आपको इसका ऑप्शन चेन भी मिल जाएगा, आपको ओआई बिल्डअप डेटा भी मिल जाएगा और ये सारा कुछ आपको फ्री मिल जाएगा और फ्री में आप धन में ट्रेडिंग और Demat account भी ओपन कर सकते हैं। तो वैसे ही जैसे हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का एनालिसिस करते हैं वैसे हम एनालिसिस कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें तो ऊपरी में अगर हम देखें, सबसे पहले हम कॉल साइड की तरफ देखते हैं, तो यहाँ पे आपका 19,300 के लेवल पे एक रेजिस्टेंस लेवल बिल्डअप हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं लगभग 15.63 लाख के करीब हमें क्या देखने को मिल रहा है, ओपन इंटरेस्ट हमें देखने को मिल रहा है। तो इसलिए प्राइस आपका इसके ऊपर जाता हुआ नहीं दिख रहा है। इनफैक्ट इसके ऊपर बात करें तो आपका 19,400 का लेवल भी रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। सपोर्ट लेवल की अगर हम बात करें तो सपोर्ट लेवल आपका 19,200 के लेवल पे डेवलप होता हुआ दिख रहा है और इसके नीचे 19,100 के लेवल पे भी सपोर्ट डेवलप होता हुआ दिख रहा है। ये दो आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा, जहां से हमें रिवर्सल की उम्मीद है, रिवर्सल के चांसेस है। बाकी ये दोनों आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा और इन सारे लेवल पे आते हैं प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हैं, यानी तो आप रिवर्सल के लिए यानी डाउन साइड मूव के लिए भी जा सकते हैं। तो ऐसे ही हमें ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करने की जरूरत है। इसके अलावा यहाँ पे आप एक्सपायरी भी चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं हर एक ट्यूसडे को एक्सपायरी देखने को मिलेगा। बाकी और भी कुछ क्रूशियल डेटा यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, एक्सपायरी दिन में कितना टाइम बचा है, मार्केट लॉट क्या है, पीसीआर आपको यहाँ पे अपडेट देखने को मिल जाता है। तो ये प्लेटफॉर्म पे आपको बहुत सारा डेटा एक ही जगह पे मिलता हुआ दिख जाता है, जिससे आपका एनालिसिस और ज्यादा आसान हो जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपको FINNIFTY के बारे में जो बेसिक सा इंफॉर्मेशन है और हमें ट्रेडिंग पोजीशंस कैसे लेना है वो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। और आपका क्या व्यू है कि हम अपने DAILY ANALYSIS वाले वीडियो में इसको ऐड करें या फिर नहीं ऐड करें, वो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।